नमस्ते बच्चों, स्वागत है आप लोग का हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग अध्ययन करने वाले हैं पाठ 18 है, जिसका नाम क्या है बच्चों? पर्यावरण और हम। तो इस पाठ में हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? तो इस पाठ में हम पढ़ने वाले हैं पर्यावरण के बारे में, ठीक है। तो चलिए बिना कुछ देरी के हम इस पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने के पहले आप लोग को एक बात ज़रूर बोलना चाहूँगी कि आप लोग एकदम ध्यान से इस पाठ को पढ़िएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। इसमें बहुत ही अच्छी अच्छी बातें दी गई हैं, ठीक है, जिनसे आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा, ठीक है ना। इसलिए एकदम ध्यान लगा करके पढ़िएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो बताना है आपको, देखो जंगलों की अंधाधुंध कटाई करने पर क्या होगा। अब आप बताइए, जब हम जंगलों की अंधाधुंध कटाई कर देंगे, अंधाधुंध कटाई करना मतलब क्या, बिना कुछ सोचे समझे कोई भी जंगल हमारे रास्ते के बीच में आया, मतलब हम समझिए कोई रोड बनाया जा रहा है या फिर रेलवे ट्रैक बनाया जा रहा है, कुछ भी बनाया जा रहा है, तो बीच में जंगल आया, जंगलों का पूरा हमने जंगल को काट दिया, उसको ख़त्म कर दिया, ठीक है। तो ये होता है अंधाधुंध, मतलब हमने बिना कुछ सोचे समझे उसको काट दिया, ठीक है। और एक ही नहीं, कई सारे जंगल ऐसे काटे गए, तो ये आ, क्या हो गया, आधा जंगलों की अंधाधुंध कटाई, ठीक है। तो जब हम ऐसे कटाई करते जाएंगे तो क्या होगा, पहला है यहाँ पे कि जंगल में रहने वाले सजीवों के भोजन का जो स्रोत है, भोजन और पानी का स्रोत, वो घटेगा कि बढ़ेगा? आप ही बताइए ना। जो जंगल में रहने वाले प्राणी हैं उनको भोजन पानी कहाँ से मिलता है? तो पेड़ों से ही मिलता है। अभी जब हमने पेड़ ही काट दिए तो क्या उनको भोजन पानी मिल पाएगा? तो स्रोत बढ़ेगा कि घटेगा? घटेगा, है ना। भोजन पानी का जो स्रोत है वो क्या होगा बच्चों, घटेगा, क्योंकि उनको पानी और खाना कहाँ से मिलता है? तो पेड़ों से ही मिलता है, है ना। अगला प्रश्न है कि ये सजीव उसी स्थान पर रहेंगे या फिर निवास के लिए इधर उधर जाएंगे? तो बताइए क्या वो वहीं पे रहेंगे? जंगल तो साफ हो गया तो वो वहाँ पे कैसे रह सकते? क्योंकि भाई ये जानवर है तो जानवर जंगल में ही रहते, तो ये लोग क्या करेंगे, दूसरे किसी जंगल की तलाश करेंगे और फिर वहाँ पे जा कर के रहेंगे, है ना। अगला प्रश्न, ये सजीव, तीसरा, जंगली वनस्पतियों तथा प्राणियों के रहने के स्थानों में कमी आएगी या फिर वृद्धि होगी? आप ही बताइए कि जब हम जंगलों को काट देंगे तो उसमें जो रहने वाली वनस्पतियां हैं, जो जानवर हैं, ठीक है, वो जहाँ पे रहते हैं उन स्थानों में कमी आएगी या फिर वृद्धि होगी, बढ़ेगी कि कम होगी? अरे भाई कम होगी ना, क्योंकि हम जंगल काटते जा रहे हैं, काटते जा रहे हैं, तो उनके रहने का जो स्थान है वो कम होते जा रहा है। इंसानों के रहने का स्थान बढ़ता जा रहा है, लेकिन बेचारे उन जानवरों के रहने का स्थान कम होता जा रहा है, वो कहाँ बढ़ रहा है, है ना। वहाँ के सजीवों की संख्या बढ़ेगी या फिर कम होगी? और जो वहाँ के सजीव हैं, सजीव मतलब जो भी जानवर वगैरह हैं, तो उन, उनकी संख्या बढ़ेगी कि घटेगी? आप ही सोचिए ना। जब हमने जंगलों की कटाई कर दी तो ऐसा भी हो सकता है कि कई जानवर दूसरे, दूसरे इसमें ना पहुंच पाए, मतलब दूसरे क्या कहते हैं जंगल, ठीक है, दूसरे जंगल में वो ना पहुंच पाए और उनकी मृत्यु भी हो सकती है। मतलब वहाँ पे जो सजीवों की संख्या है वो क्या होगी, घटेगी, ठीक है, बढ़ेगी नहीं, घटेगी, क्योंकि हमने जंगलों को काट दिया, वो लोग जंगल में ही रहते थे, है ना। देखो जंगलों में क्या क्या रहता है, चिड़िया का घोंसला रहता है, बहुत सारे जानवर रहते हैं, उन्होंने अपने घर बनाए होते हैं रहने के लिए, और हम लोग बिना सोचे समझे उनको नष्ट कर देते हैं। तो बताइए वो कम ही होंगे ना, वो बेचारे तो मर जाएँगे। समझ में आया आपको? तो यहाँ पे कुछ प्रश्न थे जिनके उत्तर मैंने आपको बताए। अब हम लोग यहाँ पर बात किसकी करने वाले हैं बच्चों, जंगल कटाई की, ठीक है। जंगल कटाई, जंगल कटाई मतलब क्या है, जंगलों की कटाई, ठीक है। तो इसको हम समझते हैं, सुनिएगा एकदम ध्यान से। पूरे विश्व की संपूर्ण जनसंख्या इस समय लगभग 600 करोड़ है। मतलब अगर हम पूरा वैश्विक स्तर पे देखें तो जनसंख्या कितनी है, 600 करोड़ है। कितनी, 600 करोड़, ठीक है, जिसमें से 100 करोड़ तो हमारे ही देश की होगी। इन सब की आवश्यकताओं को पूरा करने के प्रयासों में मनुष्य नित नवीन प्रौद्योगिकी का आविष्कार कर रहा है और उसका उपयोग कर रहा है। इसके लिए मनुष्य अधिक से अधिक जमीन तथा जल स्रोतों का उपयोग कर रहा है। देखिए बच्चों, इतनी सारी जनसंख्या है तो इनके, इनका जो उपयोग है वो भी, मतलब इनकी जो आवश्यकता है वो भी बढ़ेगी, क्योंकि लोग बढ़ेंगे तो आवश्यकता भी बढ़ेगी। अब इनकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो मनुष्य है वो रोज नई नई टेक्नोलॉजी, नई नई प्रौद्योगिकी का निर्माण कर रहा है। अब ये ऐसे ही थोड़े ना निर्माण हो जाते भाई, उसके लिए भी कुछ सामान चाहिए होता है, ठीक है। तो इसके लिए जो मनुष्य है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन और जल स्रोतों का उपयोग कर रहा है, ठीक है। कौन कर रहा है, हम ही कर रहे हैं, और हम ही इनको धीरे धीरे ख़त्म करते जा रहे हैं। खेती, बस्ती, उद्योग धंधे, सड़कें और रेल मार्ग तैयार करने के लिए अत्यधिक परिमाण में खुली जगह की आवश्यकता होती है, इसलिए जंगल की कटाई की जाती है। अच्छा, आपने कभी सोचा है जंगल की कटाई क्यों की जाती है? तो देखिए बच्चों, चाहे हमको खेती करना हो या फिर कहीं पे बस्ती बनानी हो या फिर हमको कोई उद्योग धंधा लगाना हो या फिर सड़क बनानी हो, रेल मार्ग बनाना हो, तो इसके लिए हमको खुली जगह चाहिए होती है, है ना। खेती ऐसे बंद जगह में थोड़े ना करेंगे, जहाँ पे खुली जगह हो, खुला आसमान हो, ठीक है, बहुत सारी जगह वहाँ पे हम खेती करेंगे। वैसे ही कोई बिजनेस स्टार्ट करना है तो वो भी मतलब ये लगाते हैं ना फैक्ट्रीज वगैरह, तो उसके लिए भी खुली जगह ही चाहिए। या फिर सड़क बनाना है, रेल मार्ग बनाना है तो उसके लिए भी खुली जगह चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं स्टूडेंट, हम लोग क्या करते हैं, जो जंगल होते हैं उनकी कटाई कर देते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे आगे क्या बोला जा रहा है देखिएगा, ये देखिए यहाँ पर, आ, ये देखिए ये बस जा रही है, तो ये देखो पहाड़ों को काट काट करके बनाया गया है ना, यहाँ पे पेड़ वगैरह भी होंगे जिनको काटा गया है, ठीक है। ये सड़कें हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या बोला जा रहा है कि कुछ स्थानों पर दलदल युक्त क्षेत्रों में अथवा गहरे भूभाग में भराव करके उस स्थान की जमीन को समतल बनाया जाता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है क्योंकि दलदल युक्त क्षेत्र भी होते हैं जहाँ पे खाली दलदल होता है। दलदल मतलब क्या, अगर आप उसमें एक बार चले गए ना तो निकलने का कोई चांस नहीं। अगर अकेला इंसान रहा, किसी ने उसको देखा नहीं, तो वो दलदल में जाने के बाद धीरे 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 अंदर चला जाएगा, अंदर जाते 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 पूरा डूब जाएगा, ठीक है। मतलब आप उसमें से जैसे पानी है, ठीक है, तो अगर किसी को तैरना आता है तो वो बाहर निकल सकता है, लेकिन दलदल में ऐसा नहीं होता। अगर आप एक बार घुस गए ना, फिर निकलने के कोई चांसेस है ही नहीं। जब तक आपकी कोई मदद नहीं करेगा तब तक आप नहीं निकल सकते, क्योंकि दलदल में वो नीचे जाते जाते आप निकलने की कोशिश करोगे, आप नीचे ही जाओगे। समझ में आया आपको? आपने कई बार देखा होगा, वैसे सचमुच का तो दलदल हमने देखा नहीं है, लेकिन टीवी में हम लोग देखते हैं कभी-कभी दलदल, है ना, कोई सीरियल वगैरह में, तो वहाँ पे हम लोग देखते हैं कि कोई इंसान अगर दलदल में फंस जाता है तो वो निकल नहीं पाता, ठीक है, तो उसको फिर बाहर से कोई आता है बचाने के लिए, रस्सी वगैरह देता है, तब जाके वो बाहर निकल पाता है। समझ में आया? तो जो भी दलदल युक्त क्षेत्र होते हैं या फिर गहरे क्षेत्र होते हैं, उनमें क्या किया जाता है, भराव किया जाता है, यानी मिट्टी भरी जाती है, फिर उसके उसको पूरा समतल बनाया जाता है, है ना, प्लेन बनाया जाता है और फिर उसके ऊपर सड़क बनाई जाती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या बोला जा रहा है। अच्छा ये देखो रेल मार्ग कैसे बनाया गया है। रेल मार्ग देखो ऊपर पहाड़ों के, ये पहाड़ है, ये पहाड़ है, फिर इधर और नीचे ऐसा लगता है नदी है, है ना, फिर पुल के ऊपर ये बनाया गया है रेलवे ट्रैक, ठीक है, रेल मार्ग। पर्यावरण में भिन्न भिन्न सजीवों के निवास होते हैं। अब जो हमारा पर्यावरण है, मतलब जो हमारा आसपास का एरिया है, जंगल हो गए, ठीक है, ये सारी चीज़ें, तो यहाँ पर अलग अलग सजीवों का निवास होता है ना, अलग अलग प्रकार के जानवर रहते हैं। जंगल में विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ होती हैं, और जंगलों की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे अलग अलग प्रकार की वनस्पतियाँ होती हैं, पेड़ पौधे होते हैं। वृक्षों पर अनेक पक्षियों के घोंसले होते हैं। सही बात है, जो वृक्ष होते हैं वहाँ पे अलग अलग पक्षियों के क्या होते हैं, घोंसले होते हैं। आपने देखा होगा, वैसे हमारे घर के आसपास भी अगर पेड़ होते हैं ना, तो वहाँ पे आकर के पंछी लोग क्या करते हैं, अपने घोंसले बनाते हैं अंडे देने के लिए, है ना। वो लोग क्या करते हैं, घोंसले में अंडे देते हैं और फिर अपने बच्चों को, मतलब उनके बच्चे उसी अंडे में से निकलते हैं, ठीक है। भालू, हिरण, बंदर, हाथी तथा बाघ जैसे प्राणी जंगलों में रहते हैं, अर्थात घने जंगलों में अनेक प्राणियों का निवास होता है। मतलब यहाँ से यहाँ तक पढ़ने के बाद हमने क्या समझा कि जो घने जंगल होते हैं उसमें अनेक प्राणियों का निवास होता है, चाहे वो चिड़िया हो, चिड़िया अपने घोंसले बनाते हैं, फिर बाघ, चीता, हाथी, बंदर, हिरण, भालू, ये सभी लोग कहाँ पे रहते हैं, तो घने घने जंगलों में रहते हैं, जहाँ पे बस पेड़ पेड़ ही पेड़ ही होते हैं, बड़े बड़े पेड़ होते हैं, ठीक है। तो जंगलों में ही उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, और वो वहाँ पे क्यों रहते हैं, क्योंकि जंगलों में ही उनकी ज़रूरतों को, ज़रूरतों की पूर्ति होती है। अच्छा, इनकी ज़रूरत क्या होती है, खाना पानी टाइम से मिल जाए बस, यही ना। तो खाना पानी इनको कहाँ पे मिलेगा बच्चों, जंगल में ही मिलेगा, क्योंकि इनको खाना मिलता कहाँ से, पेड़ों से ही मिलता है, है ना। जंगलों की कमी होने पर क्या होता है, वहाँ की जो जैव विविधता है, यानी जो अनेक प्रकार के जीव हैं, उनका क्षय हो जाता है, वो धीरे धीरे खत्म होने लगते हैं। देखो अलग अलग प्रकार के जीव अभी जंगल में रह रहे हैं, हमने पूरा जंगल ही साफ कर दिया तो वो बेचारे बताइए वो कम नहीं होंगे, उनमें से कुछ मरेंगे, कुछ कहीं जाएंगे, कुछ कहीं जाएंगे, है ना। तो उनका नुकसान हुआ कि नहीं।
हुआ ना? तो वही जो जैव विविधता है, यानी अलग अलग प्रकार के जीव हैं, उनका नुकसान होता है। समझ में आया? तो देखा आपने जंगल कटाई के दुष्परिणाम, कितने दुष्परिणाम है है ना? यदि किसी स्थान पर बाँध का निर्माण किया जाए तो वहाँ के पर्यावरण में कौन से परिवर्तन होंगे? थोड़ा सोच के। जब हम लोग क्या करते हैं, बाँध बाँध निर्माण किया जाता है। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, बाँध कैसे बताया, बनाया जाता है ना, एक बड़ी सी दीवार खड़ी की जाती है, उसमें पानी इकट्ठा किया जाता है, बारिश का पानी, ठीक है। और वो जो दीवार होता है ना, वो पानी को रोक करके रखता है और उस पानी का उपयोग बिजली बनाने के लिए या फिर और भी कामों के लिए उसका उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। तो उसी को हम क्या कहते हैं, बाँध कहते हैं। तो अगर किसी स्थान पर बाँध का निर्माण कर दिया जाए तो वहाँ के पर्यावरण में कौन से परिवर्तन होंगे, आप इसके बारे में बारे में विचार करिएगा, ठीक है। बताओ तो अब आपको क्या बताना है कि हर हम समय समय पर यह समाचार पढ़ते, सुनते और देखते हैं कि विभिन्न प्रकार के प्राणियों, पंछियों तथा वनस्पतियों का अस्तित्व खतरे में है। समाचारों में इसके कारण भी दिए होते हैं। ऐसे समाचारों को संग्रह करो, इसकी जानकारी निम्न तालिका में भरो तथा कक्षा में लगाओ। देखो बच्चों, हम लोग कई बार ये समाचार पत्र पढ़ते हैं ना, देखते हैं या फिर सुनते हैं, पढ़ते हैं मतलब अखबार में पढ़ सकते हैं या फिर देखते हैं या फिर कोई सुनते हैं टीवी वगैरह में, ठीक है, कि जो अलग अलग प्रकार के प्राणी हैं, पक्षी हैं या फिर वनस्पतियां हैं, इनका अस्तित्व क्या है, खतरे में है, मतलब अब ये खत्म होने की कगार पर है, ऐसा हम लोग सुनते हैं न्यूज़पेपर वगैरह में। तो समाचारों में उनके कारण भी दिए रहते हैं कि ये क्यों खतरे में है, है ना। ये जैसे किसी पंछी की बात की गई तो बोला गया समाचार पत्र में कि इस पंछी का जो जीवन है वो खतरे में है, मतलब इसका अस्तित्व खतरे में है, ठीक है। तो इसका कारण भी बताया बताया जाता है कि क्यों खतरे में है, क्या कारण है इसका। तो आपको क्या करना है बच्चों, उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करनी और ये तालिका को पूर्ण करना है। देखो, प्राणियों, पक्षियों तथा वनस्पतियों का नाम, कोई भी प्राणी या फिर पंछी का आप अगर न्यूज़पेपर में कुछ भी पढ़ते हो तो यहाँ पे उनका नाम लिखो, फिर कौन सा कुप्रभाव पड़ा, उसका कुप्रभाव क्या पड़ा वो आप लिख सकते हो, और समाचार समाचार पत्र में दिए गए कारण, ठीक है, मतलब कारण क्या है इसका वो आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो। तो आप लोग लिखिएगा और समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है ना। आगे चलेंगे और बात करेंगे हम किसकी बच्चों, प्रदूषण की। यहाँ पे जंगल कटाई तो हमने देख ली, और सुनिएगा जंगल कटाई की वजह से प्रदूषण भी होने का खतरा हो सकता है। अब आप बोलेंगे कि जंगल कटाई की तो प्रदूषण कैसे, अरे सुनिएगा ध्यान से, अगर ये जो पेड़ पौधे होते हैं ये क्या करते हैं, क्या करते हैं, हमको ऑक्सीजन देते हैं, है ना, हवा को शुद्ध रखने में मदद करते हैं। लेकिन हमने पेड़ों को ही काट दिया तो बताइए हवा शुद्ध रह पाएगी? फिर तो गाड़ी मोटर में से जो धुआँ निकलता है, जो हानिकारक धुएँ निकलते हैं, गैसें निकलती है, वो सभी उसमें मिक्स हो जाएंगी, है ना। तो उससे क्या होगा, प्रदूषण होगा, वायु प्रदूषण। तो बताइए जंगलों की कटाई की तो किसका नुकसान हुआ? हमने तो पर्यावरण को नुकसान पहुंचाया, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से हमने अपना ही नुकसान किया है, है ना। इसलिए हमको कोशिश करनी चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं। चलिए आगे देखते हैं।
तो प्रदूषण की बात करेंगे बच्चों, इसमें क्या बोला जा रहा है कि तुमने देखा है कि धोवन जल पर प्रक्रिया किए बिना उसे जल स्रोतों में छोड़ने पर जल स्रोतों का किस प्रकार प्रदूषण होता है। आपको याद होगा आ, कौन सा पाठ, इसके पहले हमने वो पाठ पढ़ा था ना जिसमें हमने क्या देखा था, आ, मैंने आपको बताया था कि धोवन जल और जो भी ये कारखानों से निकलने वाले जल होते हैं, खराब जो पानी होते हैं, उनके ऊपर प्रक्रिया करके ही जल स्रोतों में छोड़ा जाता है। अगर वैसे ही छोड़ दिया गया तो वो पानी और भी प्रदूषित हो सकता है, ठीक है ना। आपने ये देखा है, मैंने आपको बताया भी था। देखो कारखानों से परिसर में छोड़ा गया गंदला जल, देखो बच्चों ये कारखाना यहाँ पे लगा हुआ है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो फैक्ट्री है, देखो इसके अंदर से धुआं निकल रहा है और गंदा जल देखो कैसे परिसर में अपने छोड़ा जा रहा है, इधर से ये सभी गंदा पानी निकल रहा है, जो भी केमिकल युक्त पानी है ना वो बाहर आ रहा है, ठीक है। तो कारखानों से भी गंदला जल परिसर में छोड़ा जाता है। ऐसा दूषित जल जमीन में रिसते रहने से जमीन अनुपजाऊ हो जाती है। यानी देखो क्या किया जाता है, कारखानों में से कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो गंदला जल होता है, जो पानी होता है, बेकार पानी, उसको ऐसे ही आपके आसपास में परिसर में छोड़ दिया जाता है। जैसे देखिए यहाँ पे छोड़ा जा रहा है, ठीक है ना। तो ऐसा जब दूषित पानी आ, क्या होता है जमीन पे, मतलब देखो जमीन क्या करती है, पानी को वो सोखते रहती है, सोखते रहती है, ठीक है। तो जब वो रिश्ते रहता है, रिश्ते रहता है ना, तो वहाँ की जो जमीन होती है वो क्या हो जाती है, अनुपजाऊ हो जाती है, यानी अभी वो फसल उगाने लायक नहीं रह जाती, क्योंकि हमने क्या किया, उस पर इतना केमिकल युक्त पानी डाल दिया, तो इसकी वजह से ज़मीन क्या हो जाती है, उसकी उर्वरता खत्म हो जाती है, ठीक है। अब अब आप अगर उस भूमि पर कोई भी फसल उगाना चाहोगे तो वो इतनी आसानी से उगने नहीं वाली। आपको क्या करना पड़ेगा, उसमें कुछ दवाओं का छिड़काव करना पड़ेगा, तब जाके वो सही हो सकती है, नहीं तो फिर वो बेकार ही हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे अच्छा अभी आप लोग देखिए, यहाँ पे एक तस्वीर है कारखानों से, देखो कितना गंदा पानी है, देखो देख पा रहे होंगे आप कितना पानी है जो इन जल स्रोतों में, ये कोई जल स्रोत है, नदी वगैरह होगा, तो इसमें छोड़ा जा रहा है, है ना। तो बताइए ये जो गंदा पानी है इसमें जब आएगा तो इस पूरे पानी को गंदा कर देगा, करेगा कि नहीं? क्योंकि पानी के अंदर कोई दीवार नहीं है कि ये गंदा पानी है तो तू इधर रह और साफ पानी है तो इधर रह, नहीं, सब एक ही में मिक्स हो जाते हैं, सब एक ही में मिल जाते हैं, है ना। फिर आगे देखिएगा, खेती के लिए अधिक मात्रा में रासायनिक खादों खादों और कीटनाशकों का उपयोग किया जाता है। ये रसायन मिट्टी में मिल जाते हैं और बरसाती पानी के साथ बहकर अंत में नदियों में पहुंच जाते हैं। देखो बच्चों, हमने देखा था इससे पहले के पार्ट में, जो हमारा पार्ट था वो खाने वाला, खाद्य पदार्थ वाला, ठीक है। तो उसमें हमने क्या देखा था कि खेती के लिए क्या किया जाता है, अधिक मात्रा में रासायनिक खादों और कभी-कभी कीटनाशकों का उपयोग कर लिया जाता है, जिसके वजह से क्या होता है, ये जो रसायन होते हैं, ये जो केमिकल्स होते हैं, ये सभी मिट्टी में मिल जाते हैं और जब बारिश का मौसम आता है तो ये उस मिट्टी के साथ मतलब देखो बरसात का पानी रहता है और फिर उसमें वो मिल, मिल जाता है ना बरसात के पानी में, और फिर अंततः ये नदियों में पहुँच जाता है, यानी वो जो रसायन होता है वो नदियों में पहुँच जाता है। और इन सब कारणों से क्या होता है, पानी तथा मिट्टी का सतत प्रदूषण होता रहता है। ठीक है, मिट्टी का तो प्रदूषण कैसे हुआ, वो जो गंदला पानी था ऐसे ही छोड़ दिया गया तो उससे मिट्टी का प्रदूषण होता रहता है। और जो नदियों का पानी है वो भी ऐसे ही नदियों के पानी में, मतलब जो नदियों का पानी होती है उसमें वो सब फैक्ट्रीज का जो गंदा जल होता है उसको छोड़ दिया जाता है, इसके कारण उसका प्रदूषण होता है। और ये जो बरसात के मौसम में वो जो पानी जा रहा है ज़मीन पर से हो करके, क्योंकि उसमें रसायन मिले हुए हैं, तो इस प्रकार से भी नदियों का प्रदूषण और नदियों का जो जल है वो प्रदूषित हो जाता है। ठीक है, इस कारण वहाँ के प्राणियों और वनस्पतियों के अस्तित्व के लिए खतरा उत्पन्न हो जाता है। फलतः सजीवों की संख्या कम होने लगती है और अंततः वहाँ से वहाँ के बहुत से सजीव विलुप्त हो जाते हैं। और इस प्रकार से क्या होता है बच्चों, वहाँ पे जो रहने वाले प्राणी है या फिर वनस्पतियाँ हैं वो धीरे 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 ख़त्म होने लगते हैं। जैसे अगर मैं पानी की ही बात करूँ, अगर पानी में प्रदूषण रहेगा तो बताइए जो मछलियाँ वगैरह रहेंगी वो सभी मरेंगी कि नहीं? अरे भाई मर जाएँगे, क्योंकि उनको शुद्ध पानी चाहिए रहने के लिए। जो भी पानी के अंदर वनस्पतियाँ होते हैं, ठीक है, वो भी ख़त्म हो जाएँगे और धीरे धीरे एक समय ऐसा आएगा कि वो पूरे के पूरे विलुप्त हो जाएँगे, यानी वो हमको दिखाई भी नहीं देंगे, बस हम उनको चित्रों में ही देख सकते हैं कि हाँ इस नाम की भी कोई चीज़ पहले हुआ करती थी। ठीक है, अब आगे देखते हैं, बताओ तो हवा किस कारण प्रदूषित होती है? बताइए हवा किसके कारण प्रदूषित होती है, क्या आपने कभी सोचा है किस कारण होती है? वो हमने पहले वाले पार्ट में देखा था। पहले वाले पार्ट मतलब जिसमें हम प्रदूषण के बारे में पढ़ रहे थे, उसमें हमने देखा था कि हवा किस कारण प्रदूषित होती है। देखो वाहनों से निकलने वाला जो धुआं होता है उसमें विभिन्न प्रकार की गैसें होती हैं जो हवा में जाकर के पूरी मिल जाती है, जिसके कारण हवा प्रदूषित होती है। अगला प्रश्न है यहाँ पे कि पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, कोयला, लकड़ी आदि ईंधन किन किन कामों के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। अब आप पता करिए कि पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल और कोयला, ये जो सभी ईंधन है और लकड़ी भी इसमें आता है, ये किन किन कामों के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। तो आप लोग को तो ये पता ही होगा कि पेट्रोल डीजल का उपयोग किस लिए किया जाता है, फिर मिट्टी का तेल किस लिए उपयोग किया जाता है, उसके बाद कोयला, लकड़ी, ठीक है, ये जो सारी चीज़ें इनका उपयोग हम लोग करते तो करते क्यों हैं, इसके बारे में थोड़ा पता लगाइए और समझने की कोशिश करिए। ठीक है, ईंधन का घरेलू उपयोग तो होता ही है, इसके अतिरिक्त मनुष्य ने बड़े-बड़े उद्योग धंधे और कारखाने भी स्थापित किए हैं। इन कारणों से भी ईंधन का उपयोग बड़े पैमाने पर होने लगा है। देखो बच्चों, ईंधन का घरेलू उपयोग तो होता ही है, जैसे कि मिट्टी के तेल आ, क्या किया जाता है, घर में भी उपयोग किया जाता है। जैसे गांव में जहाँ पे समझिए लाइट नहीं है तो वहाँ पे लोग क्या करते हैं, लालटेन जलाते हैं। अब लालटेन कैसे जलाते हैं? तो मिट्टी के तेल से जलाते हैं। और कई जगह पे, कई गाँव में ऐसा हो सकता है गैस नहीं है, ठीक है। तो जब गैस नहीं होती तो लोग स्टोव पे खाना बनाते हैं। स्टोव अभी वो उसमें क्या डालते हैं, मिट्टी का तेल डालते हैं ना। वैसे ही एक और मैं आप लोग को बात बताऊँ, दिया जलाने के लिए पहले गांव में दिया भी हुआ करता था, अब तो खैर लाइट का ज़माना आ गया, लेकिन मैंने देखा है दिया, ठीक है। क्या करते थे, एक शीशी रहती थी, दिया वैसे बनाना चाहिए, अब तो कहीं देखने के लिए मिलता नहीं, अब तो गांव भी जाओ तो नहीं होता, लेकिन पहले रहता था, ठीक है। क्योंकि पहले गांव तक ना ये लाइट वगैरह गई नहीं थी, अंधेरा हुआ तो लोग वही चला करके पूरा काम करते थे। सोचिए कैसे, खाना भी उसी दिए के अजूरे में ही बनाएंगे, फिर खाएंगे भी, बर्तन भी मांजेंगे, सोचिए कैसे। अभी तो हमारे पास इतनी बड़ी बड़ी लाइट है जिससे हम लोग अपना सब काम फटाक से कर लेते हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था, ठीक है। तो वो दिया कैसे बनाते थे, आपके पास कोई ऐसा ये रहेगा, मैं आपको दिखाती हूँ, प्लास्टिक का नहीं होना चाहिए, शीशे का, ठीक है। कोई शीशे का ना ये रहेगा, मतलब ऐसा बॉटल। तो क्या करते थे, उसके ढक्कन में ना बीचों बीच छेद कर देते थे, फिर उसके अंदर कोई सूती वस्त्र लेते थे, उसका इस तरीके से बतियर बनाते थे, फिर इसमें डालते थे, इसमें मिट्टी का तेल भरेंगे, इसको ढक्कन लगा देंगे और ऊपर से जला देते थे, ठीक है। तो वो क्या करता था, उजाला करता था। तो इसके अंदर क्या है, मिट्टी का तेल, ठीक है। तो मिट्टी का तेल इसके लिए भी यूज़ किया जाता है, मतलब घर में तो इसका उपयोग होता ही है, लेकिन बाहर भी इसका उपयोग होता है, ठीक है। अभी मिट्टी का तेल ही नहीं बल्कि कोयला और लकड़ी भी है जिनका उपयोग किया जाता है। तो देखिए बच्चों, हमारे घरों में तो यूज़ किया ही जा रहा है, लेकिन उस लेकिन जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें भी इन ईंधनों का उपयोग किया जाता है। इसके कारण ईंधनों का उपयोग बड़े पैमाने पर होने लगा है, है ना। सब लोग उसका उपयोग करने वाले हैं, करने लगे हैं। देखिए यहाँ पे इन लोगों को सांस लेने में कितनी परेशानी हो रही है। कारखाने के चिमनियों से बाहर निकलने वाली विषैली गैसें, देखो बच्चों ये कारखाना है और इसकी जो चिमनियाँ है वो जो जिसमें से धुआं निकल रहा है, देखो उसमें से विषैली गैसें निकल रही है जो इन लोगों को सांस लेने में बहुत तकलीफ दे रही हैं, आप लोग देख सकते हो, है ना। फिर आगे देखिएगा, एक और ईंधन के जलने से बड़ी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड हवा में मिश्रित होती है, तो दूसरी ओर बड़े पैमाने पर जंगलों का क्षय हो रहा है। हार्श मतलब क्षय, ठीक है। तो देखो बच्चों क्या हो रहा है, जैसे ईंधनों के जलने से अभी हमने देखा कि ईंधन तो बड़े पैमाने पर जलाया जा रहा है, उनका उपयोग बड़े पैमाने पर हो रहा है, लेकिन अभी ईंधन जलने की वजह से नुकसान क्या हो रहा है, तो ईंधनों के जलने की वजह से बहुत ही बड़ी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड हवा में क्या होती है, मिल जाती है। और दूसरी ओर क्या होता है कि बड़े पैमाने, देखो पहली तरफ तो ये होता है कि हवा प्रदूषित होती है, हवा में जाकर के वो मिल जाती है, और दूसरी तरफ ये होता है कि जंगलों का भी क्षय हो रहा है, क्योंकि फैक्ट्रियाँ निर्माण करना है तो कैसे करेंगे बताइए, जंगलों का कटाई करके, है ना। इस कारण बढ़ी हुई कार्बन डाइऑक्साइड को शोषित करने में वनस्पतियां अपर्याप्त सिद्ध हो रही हैं। देखो एक तरफ तो हवा में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ते जा रहा है और दूसरी तरफ पेड़ भी खत्म होते जा रहे हैं, ठीक है, उनको भी नुकसान हो रहा है। तो इसके वजह से जो हवा में कार्बन डाइऑक्साइड, देखो हम जो छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, उनको कौन ग्रहण करते हैं, तो पेड़ ग्रहण करते हैं, ठीक है। अब पेड़ ही नहीं रहेंगे तो उनको लेगा कौन, अब लेगा नहीं तो वो हवा में मिश्रित रहेंगे जो हमको नुकसान पहुंचाएंगे, है ना।
फलतः हवा में क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा निरंतर बढ़ती जा रही है। फिर वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने पर तापमान भी बढ़ता है और जब ऐसा कुछ होता है, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड जब बढ़ जाता है, जिसके कारण तापमान भी बढ़ता है, मतलब बहुत अधिक हमको गर्मी होने लगती है और तापमान में हो रही इस प्रकार की वृद्धि विश्व के सभी भागों में दिखाई देती है। ऐसा नहीं कि किसी एक भाग में ही ऐसा परिवर्तन हुआ है, नहीं नहीं, हर विश्व के हर एक भाग में ऐसा देखने को मिलता है कि तापमान में वृद्धि हो गई है, समझे? इसीलिए इसीलिए हमको क्या करना चाहिए बच्चों, सबका सॉल्यूशन बस एक ही है, क्या है, हमें पेड़ों को लगाना चाहिए, ना कि उन्हें काटना चाहिए। वैसे ज़रूरत है तो काटेंगे ही, लेकिन फिर भी हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम पेड़ों को क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं, उनकी देखभाल करें और उनको बड़ा करें। देखो बच्चों, मैं आपको एक आइडिया बताती हूँ। आप कुछ भी फल खाते हो, जैसे आम खाया, लीची खाया, कुछ भी खाते हो, आपके घर पे आता है, तो उसको एक काम करो, वो बीज हम क्या करते हैं, क्या करते हो आप लोग बताइए? जैसे आम खा लिया आपने तो उसका जो बीज है, गुठली है, उसको क्या करते हो, कचरे में डाल देते हो, है ना। तो आप लोग एक काम किया करो, उन बीजों को इकट्ठा किया करो और जब भी आप कहीं बाहर जाते हो ना, तो वो बीजों को, जैसे हमारे जब हम लोग बाहर जाते हैं गाड़ी वगैरह से, तो खाली जगह भी आती है, है ना, रास्ते में खाली जगह भी आती है, तो आप उन बीजों को फेंक दिया करो। अभी आप इतना तो कर ही सकते हो, पेड़ नहीं लगा सकते, उसकी देखभाल नहीं कर सकते, लेकिन इतना काम तो हर एक इंसान कर सकता है। क्या करना है, उन बीजों को आप वहाँ पे फेंक दिया करो, क्या पता कौन से बीज से एक बहुत बड़ा पेड़ बन जाए, है ना। समझ में आया आपको? तो इस प्रकार से आप लोग प्रयास कर सकते हो और पर्यावरण को बचाने में मदद कर सकते हो। तो सब लोग करेंगे ना? आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग करेंगे कि नहीं करेंगे। वैसे मैं ऐसा उम्मीद करती हूँ कि सब लोग ऐसा करेंगे, क्योंकि ये सब लोग कर सकते हैं ना। आपको कोई बहुत बड़ा काम नहीं बोला जा रहा है, बस आपको वो जो आप खा रहे हो, कुछ भी एक रुपया भी आपका इसमें नहीं लगने वाला है ना। बाजार से वैसे कुछ लाते ही हो खाने के लिए, खाओ, बीजों को इकट्ठा करो, फिर कहीं बाहर जाते हो तो उन बीजों को खाली जगह देख करके फेंक दिया करो, है ना। क्या पता कौन सा पेड़ उससे उग जाए और बहुत बड़ा हो जाए, जो हमारे पर्यावरण को बचाने में मददगार साबित हो। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इसके अतिरिक्त ईंधनों के जलने पर कुछ विषैली गैसें तथा बड़े पैमाने पर धुआं भी पैदा होता है। इसी के साथ उद्योग धंधों से भी कुछ विषैली गैसें हवा में मिश्रित हो रही है। इन कारणों से बड़े पैमाने पर हवा प्रदूषण हो रहा है। देखो बच्चों, सबसे पहला तो ये कार्बन डाइऑक्साइड था, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि जो ईंधनें जलती हैं, ठीक है, जैसे कि कोई गाड़ी जा रही है तो उसमें पेट्रोल डीजल जलता है, तो उसके वजह से जो विषैली गैसें हैं, क्योंकि पेट्रोल डीजल जब जलता है तो उसके अंदर धुआं भी निकलता है। अब धुआं ऐसे ही एकदम साफ साफ शुद्ध शुद्ध तो होता नहीं है भाई, उसमें गैसें मिली होती है, तो वो हवा में मिश्रित हो जाता है, जिसके कारण क्या हो रहा है, हवा बहुत ज़्यादा प्रदूषित हो रही है। समझ में आया आपको? तो ये हमने यहाँ पे क्या देखा बच्चों? प्रदूषण देखा। देखा आपने प्रदूषण कैसे कैसे फैल रहा है? तो ईंधनों के ज्वलन से ही, मतलब उनके जलने से ही प्रदूषण फैलता है। इसीलिए इसीलिए हम लोग अभी ऐसा तो नहीं बोल सकते कि आप लोग ईंधनों का उपयोग ही करना मत, मत करो, करना है, अभी काम है तो करना ही पड़ेगा, लेकिन फिर भी हम एक छोटा सा प्रयास कर सकते हैं उनको कम से कम उपयोग करने का, है ना। अभी आगे देखिएगा क्या क्या दिया गया है। तो यहाँ पे पर्यावरण को संतुलित बनाए रखने की आवश्यकता, हमारी आवश्यकता और पर्यावरण, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दी गई हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि हमें ना इस वीडियो को यहीं पे रोक देना चाहिए, है ना। काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, फिर आपको अच्छा नहीं लगेगा पढ़ने के लिए, क्योंकि आप एक ही बार में इतना ज़्यादा पढ़ लेते हो तो आप थक जाते हो, है ना। इसलिए आपको थकाना नहीं है, थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे, एकदम अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को हम यहीं पे रोकते हैं और जो आगे का ये सारी चीज़ें हैं, जो भी अलग अलग पॉइंट्स हैं, इनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।